हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम 2024 का जो अंग्रेजी का पेपर वायरल हुआ है, इसका यहाँ पे हम हल देखेंगे। फ्रेंड्स, आपको 100 परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि जो आपका 4 मार्च का अंग्रेजी का पेपर बोर्ड एग्ज़ाम में होगा, 100% इसमें से मैक्सिमम सवाल आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। आपको बहुत सिंपल तरीका से पैसेज को हल करने का तरीका और कितने बहुविकल्पी प्रश्न को कैसे हल किया जाता है, आप सभी को एकदम सिंपल तरीका से बताने वाले हैं। यदि आप इस वीडियो को लास्ट तक देख लेते हैं तो अंग्रेजी के जो पैसेज हुआ और जो बहुविकल्पी प्रश्न हुआ, आप बहुत आसानी से हल करने का तरीका सीख जाएंगे। आपको इसमें ट्रिक बताएंगे, पेपर को हल करने का पूरा ट्रिक बताएंगे, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, एक सेकंड के लिए भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। देखिए, ये आपका जो सेट है 817 डीजे है। यहाँ पे क्या करना रहता है, आपको अनुक्रमांक लिखना रहता है और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है। अब यहाँ पे कुछ इसके निर्देश दिए जाते हैं, आपको पहले से बता दे रहे हैं। देखिए, जो समय मिलता है पेपर को हल करने के लिए 3 घंटा 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और जो अंग्रेजी का पेपर होगा टोटल 70 नंबर का रहेगा। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए रहते हैं, इस इंस्ट्रक्शन के बारे में आपको बता दे रहे हैं। देखिए, पहला इंस्ट्रक्शन यही है कि जो आपको 15 मिनट रहता है, ये आपको क्वेश्चन पेपर जो मिलता है, इस पेपर को हल करना रहता है, मतलब हल कर रहे हैं मतलब पढ़ना रहता है ना। इस क्वेश्चन पेपर को क्या करना रहता है, 15 मिनट तक आप पढ़ना है कि कौन सा क्वेश्चन आपको आ रहा है, कौन सा क्वेश्चन नहीं आ रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकेंड है कि ऑल क्वेश्चन आपको कंपलसरी करना रहता है, ठीक है, ऑल क्वेश्चन आपको हल करना है। इसमें तीसरा निर्देश है कि ये जो प्रश्न पत्र है दो पार्ट में बता है, पार्ट ए और पार्ट बी में, ठीक है। पार्ट ए में जो होगा 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, अर्थात बहुविकल्पी प्रश्न रहते हैं, ठीक है, जिसका आंसर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहता है, ठीक है। पार्ट ए में, ठीक है, जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं उसको ओ एम आर सीट पे आंसर देंगे। यदि एक बार आप आंसर दे देते हैं तो उस पर आपको क्या करना है, किसी प्रकार का कट नहीं लगाना है, न वाइटनर का न इरेजर का प्रयोग उसमें करना रहता है, ठीक है। आप सभी को पहले से ये पॉइंट पता भी है। अगला पॉइंट है marks of the question are mention against them, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन के सामने कितने नंबर का प्रश्न आपको दिया रहता है। पार्ट बी में जो होगा 50 मार्क का डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चन, मतलब उसका आंसर आपको क्या करना रहेगा, जो आंसर शीट रहेगा उस पर लिखना रहता है। और अगला पॉइंट है कि पार्ट बी में अटेम्प्ट ऑल टाइम क्वेश्चन, मतलब सभी क्वेश्चन को आपको क्या करना रहेगा, अटेम्प्ट करना रहेगा।
और ये अगला है कि start from the first question and go up to the last question, do not waste your time on question your can not solve. मतलब इसका मतलब होता है कि आपको पहले क्वेश्चन से आपको क्या करना है, क्वेश्चन को स्टार्ट करना है और लास्ट क्वेश्चन तक हल करते चला जाना है। जिस क्वेश्चन का आंसर आपको आंसर नहीं आ रहा है तो उस पर आपको समय बर्बाद नहीं करना, उसको छोड़ देना रहता है। तो ये इसके कुछ इंस्ट्रक्शन थे आपको जो बताए हैं। चलिए क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए कितने सिंपल तरीका से क्वेश्चन को हल किया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये आपके सामने क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और देखिए कितने सिंपल तरीका से इसको हल करते हैं। देखिए यहाँ से पार्ट ए स्टार्ट होता है, ठीक है, जिसमें क्वेश्चन नंबर वन से तीन तक इसमें पूछा है। पहले क्या कीजिएगा, पहले इस पैसेज जो दिया है इसको ध्यान से पढ़िए। देखिए यहाँ पे क्या है, read the following passage carefully and answer the question that follow choosing the correct option, ठीक है, यानी कि इस पैसेज को पढ़ना है और इसमें से जो सही आंसर है आपको उसका आंसर देना है, ठीक है। अब चलिए पैसेज को पढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा पैसेज कैसे पढ़ेंगे कि the last half of my life was spend at one of those painfully epochs of human history during which the world seem to the getting worse. देखिए फ्रेंड्स, पहले इस पैसेज को पढ़ते हैं, फिर इसके आंसर देखिए कितने ट्रिकी माध्यम से आप निकालेंगे, बस देखते रहिए। Where past victories which had seem to be definitive have turned out to be only temporary. When I was young, Victorian optimism was taken for granted. It was taught that freedom and prosperity would spread gradually throughout the world thought an ordinary process, and it was hoped that cruelty, tyranny and injustice would continually diminish. Diminish. अब देखिए यहाँ तक आप पैसेज पढ़ लीजिए, पैसेज को पढ़ लीजिए, आपको इसकी हिंदी जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए आंसर जो पूछ रहा है उसमें आपको आंसर निकाल के बता रहे हैं, कितना ट्रिक से निकालेंगे। पहला क्वेश्चन इस पैसेज से पूछा है, पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे the author felt sad about the latter part of his life because of, option को देख लीजिए। अब ऑप्शन को देखने के बाद देखिए author felt sad about the latter part of his life कहाँ पे लिखा है। देखिए यहाँ पे देखेंगे तो देखिए जो वाक्य कह रहा है ऑथर ही कह रहा है। तो देखिए last half my life was spend at one of those painfully, यहाँ पे क्या लिखा, painfully process of human history, ठीक है। इसके बारे में देखिए लाइफ के बारे में पूछ रहा है, किसके बारे में, लाइफ के बारे में। ये लाइफ वाला वाक्य देखिए ये है ना आपका लाइफ वाला, ये वाक्य पकड़ लीजिए। अब देखिए ऑप्शन को पढ़िए, ऑप्शन को पढ़ने के बाद देखिए पेनफुली किस वाले वाक्य में दिया है, सिर्फ पेनफुली पढ़िए। पेनफुल देखिए कहाँ पे दिया है, तो ये आपके सामने ऑप्शन है। ऑप्शन को पढ़ेंगे, he was noise tells about the childhood, ये चाइल्डहुड दिया तो ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। The word had not because प्रोस्पर्स ये भी नहीं होगा। The author had not won my further victories ये भी नहीं होगा। अब देखिए द वर्ड हैज़ पेनफुली, देखिए पेनफुल लिखा था यहाँ पे ना, बस सिर्फ पेनफुल को पकड़िए और यहाँ पे देखिए पेनफुल लिखा है, पेनफुल से ही पेनफुल को पकड़ के आप आंसर दे सकते हैं। इसका आंसर क्या होगा, डी वाला ऑप्शन आपका हंड्रेड परसेंटेज करेक्ट हो जाएगा। इस प्रकार से शब्दों को पकड़ के आप आंसर दे सकते हैं। अगला देखिए दूसरा है the victories of the past. अब देखिए यहाँ पे इसका आंसर कैसे देंगे, पहले एक बार ऑप्शन को ध्यान से एक बार देख लीजिएगा। और देखिए विक्टोरीज ऑफ द पास्ट है ना, अब इसमें देखिए कि आपका विक्टोरीज ऑफ द पास्ट लिखा कहाँ पे है। देखिए जब इसे पढ़ेंगे तो देखिए विक्टोरीज यहीं पे लिखा है ना, विक्टोरीज को पढ़ते हुए चले जाइए। Which had seem to be definitive have tune turn out to be only temporary. देखिए यहाँ पे वाक्य समाप्त हो रहा है, वहाँ पर टेम्पोररी है और वाक्य में देखिए कि यहाँ पे जो आपका ऑप्शन है इसमें टेम्पोररी कहाँ पे लिखा है। देखिए इसमें टेम्पोररी तो है नहीं, तो ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता है। इसमें भी देखिए टेम्पोररी नहीं दिया तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। देखिए prove to be temporary event, इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ये वाला भी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो देखिए कैसे निकाला, बस शब्द को पेनफुली, यहाँ से पेनफुली को पकड़ लिए, यहाँ से विक्टोरीज ऑफ द पास्ट, इस वाले वाक्य में आपका टेम्पोररी लिखा था तो इस वाक्य में देखें टेम्पोररी कहाँ पे है, तो यहाँ पे है, इससे आप आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, कितना सिंपल तरीका से आप आंसर निकाल रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का जो क्वेश्चन है, the word definitive used in passage means, यानी कि यहाँ पे पूछ रहा है कि डिफिनेटिव का पैसेज में जो डिफिनेटिव शब्द यूज किया गया इसका अर्थ क्या होता है। तो डिफिनेटिव का देखिए अर्थ होता है अंतिम, डिफिनेटिव का अर्थ क्या होता है, अंतिम होता है। तो अब इसमें अंतिम बताए किसका है, तो डिफिनेटिव का अर्थ क्या होगा, फाइनल। फाइनल मतलब क्या होता है, अंतिम होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। डिफिनेटिव का आंसर क्या होगा, फाइनल होगा। अब अगला नंबर का देखिए क्वेश्चन नंबर जो चार से आठ तक, choose the correct option to answer the following. यहाँ पे चौथा नंबर का देखिए सवाल क्या है, I am proud my son. अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्राउड के बाद हमेशा क्या लगता है आपका, ऑफ लगता है। क्या लगता है, प्राउड के बाद हमेशा याद रखिएगा ऑफ लगता है। तो इसमें कौन सा प्रीपोजिशन हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन प्रीपोजिशन सही होगा। अगला पांचवा नंबर का क्वेश्चन देखिए, rearrange the following words cluster to make meaningful sentences and choose the correct arrangement. यानी कि यहाँ पे आपको रीअरेंज करना है और इस प्रकार से रीअरेंज करना है कि इसका एक मीनिंगफुल सेंटेंस बने। अब देखिए crow clever is a very the word bird. अब यहाँ पे देखिए द वेरी क्लेवर बर्ड तो होता नहीं कभी, ये आप नहीं लगा सकते हैं स्टार्टिंग में। The crow is a very clever bird, देखिए ये क्रो क्रो जो होगा सब्जेक्ट हो जाएगा, ये ऑब्जेक्ट वर्ब के रूप में सहायक क्रिया के रूप में हो जाएगा। ए वेरी भी A very clever word हो जाएगा। ये हो जाएगा कि मतलब जो पक्षी है बहुत चतुर है, मतलब कौवा जो होता, जो क्रो है बहुत चतुर पक्षी है, ठीक है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। इसके अलावा कोई सेंटेंस नहीं बनेगा। देखिए बर्ड क्रो तो कह नहीं सकते हैं, ये कोई आपका सब्जेक्ट बनेगा नहीं। बर्ड वेरी क्लेवर ये भी आपका सब्जेक्ट नहीं बनेगा। तो सब्जेक्ट में क्या बनेगा आपका, बर्ड क्रो बनेगा। अरे क्रो करें यहाँ पे क्रो आपका क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट बन जाएगा। ये आपका सहायक क्रिया के रूप में यूज हो जाएगा और ये आपका एक ऑब्जेक्ट के रूप में, मतलब अदर शब्द के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। समझ में आ गया ना, मतलब कौवा क्या होगा कि एक बहुत चतुर पक्षी है, ठीक। इस प्रकार से इसका रीअरेंज करना रहता है और ये पेपर में हमेशा बोर्ड की एग्जाम में जरूर देता है। अगला नंबर का देखिए, छठवां नंबर का। अब यहाँ पर करा है कि complete the following sentences by choosing the correct option. यहाँ से आपको क्या करना है कि यहाँ से करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। बस यहाँ पे आप देखिए नो सूनर, यहाँ पे लिखा है नो सूनर ना, तो इसके आगे देखिए had he enter the room dot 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 he went out. तो देखिए नो सूनर के बाद आपका जो लगता है then लगता है। क्या लगता है, नो सूनर के बाद आपका then लगता है। इसमें देख लीजिए then कहाँ पे लिखा है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नो सूनर के बाद क्या लगाएंगे, then लगाएंगे। अगला देखिए ये आपका सातवां नंबर का क्वेश्चन है कि which of the following words is misspelled, यानी कि किसका इसमें जो होता है स्पेलिंग गलत है। देखिए बिलीव का स्पेलिंग आपका सही है, डिसीव का स्पेलिंग भी सही है, यहाँ रिसीव का स्पेलिंग भी सही है, लेकिन जो अचीव होता है इसका स्पेलिंग क्या है, गलत है। अचीव का जो सही स्पेलिंग होता है ये होता है A C H I E V E होता है। क्या होता है, अचीव का ये होता है, आई पहले होना चाहिए ई बाद में, लेकिन इसमें क्या दिया, ई पहले दिया आई बाद में दिया है, इसलिए क्या होगा, मिस स्पेल्ड होगा। देखिए यहाँ पे मिस स्पेल्ड पूछा तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। आपका आठवां नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या है कि choose correct option to answer the following. मतलब यहाँ पे देखिए दिया है कि one who can can not speak, मतलब इसको एक शब्द में क्या कहेंगे, मतलब इसका अर्थ होता है एक जो बोल नहीं सकता है। इसका अर्थ होगा कि एक जो बोल नहीं सकता है, तो जो बोल नहीं सकता है उसे क्या कहते हैं, उसको कहेंगे डम्प। क्या कहेंगे, डम्प। स्पीक मतलब होता है बोलना, जो बोल नहीं सकता उसे क्या कहते हैं, डंप कहते हैं। तो देखिए इसमें ऑप्शन क्या है, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, डंप। तो जो बोल नहीं सकता उसे क्या कहते हैं, डंप कहते हैं। तो इसे एक शब्द में हम कहेंगे डंप, ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखिए अब यहाँ पे फिर पैसेज से आ गया क्वेश्चन नंबर नाइन से टेन तक, ठीक है। Read the passage given below and choose the correct option to answer the question that follow. जो यहाँ पे पैसेज दिया है इसी में से आपको क्या करना है, आंसर बताना है। चलिए इस पैसेज को पढ़ने से पहले आपको पहले क्वेश्चन दिखा देते हैं, तब आप देखिए कितना सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। देखिए नौवां number, complete the sentences by choosing the most suitable option. The town was अब dot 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 from village village. अब यहाँ पे दिया ten miles, five miles, six miles, very near. अब देखिए, अब इस पैसेज को पढ़िएगा और देखिए कितना सिंपल तरीका से आप निकाल सकते हैं। द टाउन वाज का है ना, अब पैसेज को पढ़िए। देखिए, over many days and months Valley listen carefully to conversation between her neighbours and people who regular use to bus and she also asked a few secret question here and there. This way she picked up various small details about the bus journey. The town was 6 miles. देखिए यहाँ पे द टाउन दे दिया ना आपको, टाउन द टाउन से है तो इसको तरह से अंडरलाइन कर लीजिए, फिर आगे पढ़ लीजिएगा। Her village the fare was 30 paisa one way which is almost nothing nothing at all. She heard one well dress man say, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा, but to Valley who scarcely saw that much money from one month to the next it seemed for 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 fortune ना। देखिए अब यहाँ पे क्या है कि आपसे क्या पूछा था, the town was from Valley village. अब यहाँ पे देखिए the town was 6 miles from her village. देखिए कितना यहाँ पे दिया है, 6 मील्स। तो इस शब्दों से आप क्या करेंगे, यहाँ पे पकड़ लेंगे और 6 मील्स देखेंगे कहाँ पे ऑप्शन दिया है। तो देखिए ये ऑप्शन आपका 6 मील दिया है, तो इसका सही जवाब ये होगा। तो पहले आप क्या कीजिए, पैसेज को पढ़ लीजिए। पैसेज को पढ़ने से आप क्या करेंगे कि इस शब्दों को पकड़ेंगे कि कौन सा शब्द कौन सा वाक्य कहाँ पे दिया, उसमें क्या पूछा, तुरंत आप आंसर, इसका अर्थ जानने की आपको कोई जरूरत नहीं, बस इसमें से आपको आंसर निकालना रहता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का पैसेज से पूछ रहा है the fare of the bus was dot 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 one way. अब यहाँ पे लिखा है 30 पैसा, 50 पैसा, 20 पैसा, 40 पैसा। तो इस पैसा के बारे में पूछ रहा था ना, तो चलिए आपको पैसेज में दिखाते हैं इसको। अब इस पैसे में देखिए पैसा कहाँ पे लिखा था, देखिए पैसा यहाँ पे लिखा है ना, इस पूरे पैसेज में पैसा यहाँ पे लिखा है। और देखिए कितना लिखा है पैसा, 30 पैसा। अब 30 पैसा देखिए कि वहाँ पे ऑप्शन में कहाँ पे दिया है, तो चलिए देख लेते हैं। तो ऑप्शन में चलिए देखते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए ऑप्शन में देखिए 30 पैसा दिया था ना, तो देखिए 30 पैसा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो आपको पूरा पैसेज का अर्थ नहीं जानना रहता है, बस उसमें से आपको क्या करना रहता है, आंसर निकालना रहता है। तो देखिए कितना सिंपल तरीका से निकाल ले रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको हो सकता है बताने में समय लग रहा है, लेकिन आप इस चीज़ को समझ जाएंगे तो बहुत कम समय में आंसर निकालेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 से 13 तक, choose the correct option to answer the following question. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है इसका आपको आंसर चूज करना है। अब देखिए जो ये क्वेश्चन आगे पूछ रहा है आपका ये बुक से, यदि आप बुक पढ़े रहेंगे तभी इसका आंसर आसानी से दे सकते हैं। देखिए कह रहा है 11 नंबर का, democracy election were held in South Africa in dot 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 and Mandela, ठीक है, became the first black president of a new nation, ठीक है।
अब यहाँ पे बताना है कि जो मंडेला, ठीक है, आपको साउथ अफ्रीका में जो इलेक्शन, डेमोक्रेसी इलेक्शन हुआ था, कब हुआ था, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पे बताना है तो कब हुआ था। तो देखो ऑप्शन दिया 1990 में हुआ था, 1950 में, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ चौरासी। तो देखिए आप पढ़े होंगे बुक, तो उसमें पढ़े होंगे, क्या पढ़े थे आप कि उन्नीस सौ चौरानवे में साउथ अफ्रीका में डेमोक्रेसी इलेक्शन हुआ था। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आपके बुक से सवाल दिया है, ठीक है। क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ के आंसर दिया कीजिए। बारह नंबर का, Lencho wrote a letter to God asking for a dot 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 pesos. अब यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है कि लेंचो, ठीक है, लेंचो ने लिखा था ईश्वर के बारे में एक लेटर, ठीक है, उस समय उसका पूछ रहा है कि कितना लिखा था। तो देखिए इसमें क्या होता है कि ये भी आपका किससे है, बुक से है, ठीक है। लेंचो के बारे में पढ़े होंगे। देखिए ऑप्शन दे थाउजेंड होगा या हंड्रेड होगा या फिफ्टी होगा या सिक्सटी होगा, ठीक है। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा कि हंड्रेड, उसमें क्या था हंड्रेड ना, तो यहाँ पे इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप सही लिखेंगे। यदि बुक पढ़े होंगे तो इन सभी प्रश्नों का आंसर आप सिंपल तरीका से दे सकते हैं। देखिए तेरह नंबर का, Valley was dot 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 year old girl, यानी जो वैली था, वैली ओल्ड मतलब कितने वर्ष ओल्ड गर्ल थी, मतलब उसका उम्र बता रहा है, टेन सेवन एट ट्वेंटी, कितना था, तो इसका कितना था, Valley was twenty year old girl थी, कितना? ट्वेंटी ईयर, ट्वेंटी करें एट ना, एट, एट ईयर ओल्ड गर्ल थी। इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला, कि Valley was eight year old girl. इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए सभी क्वेश्चन जो बुक से पढ़ा है तो बुक आप पढ़े होंगे तब इसका सिंपल तरीके से आंसर दे सकते हैं। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए यहाँ पे आप फिर पैसेज से आ गया कि क्वेश्चन नंबर चौदह से जो पंद्रह तक है, चौदह पंद्रह, read the given extract and choose the correct option to answer the following question, मतलब इसको पढ़ के इसका आंसर देना है चौदह पंद्रह का। देखिए he stalks in he stalk in his velvet strips the few steps of his cage. देखिए केज दे दिया, केज देने का मतलब क्या हुआ, ये जू से संबंधित हो गया। देखिए ये शब्द पकड़, पकड़ लीजिए, जू से संबंधित हो गया, ठीक है। On pad of velvet quiet in his quiet के रेस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पूछ क्या रहा है क्वेश्चन, देखिए बहुत ध्यान से देखिए, सिंपल तरीका से निकालेंगे। चौदह number, who is the poet of the poem from which above stanza has been extract, मतलब कि इसमें जो पोएट है, जो पोएट है इसमें किसके बारे में, मतलब इस पोएम को किसने लिखा है इसके बारे में, स्टेंजा के बारे में बताना है, ठीक है। ये मतलब जो दिया है यहाँ पे जो आपके पोएम दिया है इसको किसने लिखा है, ऑप्शन है कि वाल्ट वाइटमैन है, ठीक है, लेस्ली नोर्सिया है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट है, रॉबिन क्लीन है, ठीक है।
तो देखिए ये जो आपका जू पढ़े होंगे ना, जू वाला, तो ये जो जू आपका है कि a tiger in the zoo जो है आपका, इस जो पोयम है इसको किसने लिखा है, बस ये पता होना चाहिए। यदि बुक पढ़े होंगे तभी इसका आंसर आप बता सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा आपका, लेस्ली नोर्सिया, इसका सही जवाब हो जाएगा, इसका बी वाला सही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला देखिए कि what is the title of the poem, poem जो आप ऊपर पढ़े उसका टाइटल क्या है, तो जू से संबंधित था, तो जू, ठीक है। अब ऑप्शन में देखिए जू कहाँ पे लिखा है, तो जू सिर्फ एक ही जगह लिखा है, ये जू, तो टाइगर इन द जू, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो देखिए कितना सिंपल तरीका से आप आंसर निकाल रहे हैं, इसी प्रकार से निकालेंगे यदि आप इस पूरे वीडियो को एक बार ध्यान से देख लेंगे तो। देखिए क्वेश्चन नंबर जो सोलह और बीस है, choose the correct option to the answer following question. अब देखिए ये आपके क्या है, बुक से है, ठीक है, ये बुक से है, ठीक है। यहाँ पे पैसेज दिया नहीं है, आपको सिर्फ इसका पढ़ के इसका आंसर देना है। देखिए right writer of the lesson, देखिए यहाँ पे the making of a scientist, ठीक है, ये जो है इसके राइटर कौन है, मतलब लेखक कौन है, जो ये चैप्टर है आपका the making of the of a scientist, इसके राइटर कौन है। अब ये बुक अब जब पढ़े रहेंगे, चैप्टर पढ़े रहेंगे तभी तो बता सकते हैं इसका आंसर, तो आप बुक को थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन है। इसका सही जवाब क्या होगा, रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन, यानी मेकिंग ऑफ ए साइंटिस्ट के किसने, मतलब ये जो लेसन है किसने लिखा है, तो रॉबर्ट ए रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला देखिए सत्रह नंबर का, रामलाल एल्डेस्ट डॉटर्स वाज, ठीक है, तो राधा, रेखा, सुलेखा, कमला, ठीक है। तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, तो रामलाल एल्डेस्ट डॉटर, मतलब रामलाल का जो एल्डेस्ट पुत्री कौन थी ना, ये बताना है रामलाल की जो एल्डेस्ट पुत्री कौन थी, तो राधा थी। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का, Bholi was the daughter of, यानी Bholi was the daughter, Bholi पुत्री थी ऑफ किसकी, कलेक्टर रामलाल का, तहसीलदार रामलाल का, इंस्पेक्टर रामलाल का, नंबर नंबरदार रामलाल का, ठीक है, ये किसकी थी। तो देखिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका कि नंबरदार रामलाल का, ये किसकी थी। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, नंबरदार, ठीक है। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखिए, उन्नीस नंबर का, ट्रिकीज एक्चुअल प्रॉब्लम वास, मतलब ट्रिकी की जो एक्चुअल प्रॉब्लम थी, ठीक है, कौन थी, मलेरिया था, माल न्यूट्रियंस था, फीवर था, Vomiting because of excess of food था, इसका क्या था, ठीक है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन क्या सही हो जाएगा कि ट्रिकी की जो एक्चुअल प्रॉब्लम थी vomiting because of excess of food था, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये देखिए आपके सभी बुक्स है आपके, तो बुक आप जरूर पढ़ लीजिएगा। बीसवां, Mister Pumphrey's was a, Mister Pumphrey's एक थे, क्या थे, पुअर लेडी, सेल्फिश लेडी थी, रिच लेडी थी, जेंटल लेडी थी। ये बुक का है, आप सभी पढ़े होंगे। तो क्या थी, रिच लेडी थी। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन बताए इन सभी क्वेश्चनों को ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा। ये देखिए आपका पार्ट बी यहाँ से स्टार्ट होता है। पार्ट बी को नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरा सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे, उसको आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।